मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. एक इंटरेस्टिंग सा मुद्दा चल रहा है, मुझे लगा कि शायद मैं अपना ओपिनियन इसके ऊपर शेयर कर सकता हूं। Scarlett Johansson ने दोस्तों मार्वल के ऊपर केस कर दिया है और वो है रिलेटेड black widow से। अब उनका मानना ये है कि उनका जो इनिशियल कॉन्ट्रैक्ट था उसके अंदर दो कंपोनेंट थे कि उनको एक फ़ीस मिलेगी और काफ़ी हेफ्टी फीस है वो, और उसके अलावा जब ये रिलीज़ हो जाएगी एक सर्टन फिगर को क्रॉस करने के बाद उनको एक बोनस भी मिलेगा। अब ये अरेंजमेंट उनका मार्वल के साथ था और ये सबको पता है कि मार्वल जो है डिज्नी की कंपनी अब हो चुकी है, तो इस वजह से Scarlett Johansson ने जो केस किया है वो मार्वल पे नहीं डिज्नी के ऊपर किया, क्योंकि वो एक डिज्नी कंपनी है। अब दोस्तों ये केस है क्या? केस ये है दोस्तों कि पहले तो जिस तरीके की ये वाइड रिलीज़ होनी चाहिए थी उस तरीके की वाइड रिलीज़ हो नहीं पाई क्योंकि थिएटर्स थोड़े से कंस्ट्रेंट थे। तो ये पहले बोला जा रहा था कि सीधा ओटीटी के ऊपर रिलीज़ होगा, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा जो लॉसेस पॉसिबल हो सकते हैं, क्योंकि सीट्स तो सारी फुल होंगी नहीं, चाहे यूएस हो चाहे इंडिया हो चाहे दूसरी कंट्रीज़ हो। तो ये पहले तो नहीं करना चाहिए था और ये डिसीजन शायद स्कारलेट से शेयर नहीं किया गया था। दूसरा ये है कि एक फिगर क्रॉस करने के बाद, जो कि फिर भी हो गई क्रॉस पैंडेमिक के बावजूद भी, मैडम को और मिलने थे पैसे। तो पहले तो ये बता दो कि पहले कितने पैसे मिले, तो उनकी fees alone was twenty million dollars. हाँ जी, एक मिल मतलब एक मूवी के लिए ट्वेंटी मिलियन डॉलर मैडम को मिल चुके हैं। अब इस देखो इसके दो रूप <laughs> निकलते हैं कि ट्वेंटी मिलियन ट्वेंटी मिलियन मिल गए, जबान भी लड़खड़ा रही है, बताओ ट्वेंटी मिलियन रूपी डॉलर्स इतने सारे मिल गए, घर बैठो शांति रखो। और दूसरा ये है कि भैया पचास मिलियन और मिलने थे अगर आपका एक मूवी एक थ्रेशोल्ड को क्रॉस कर जाता तो सत्तर million dollar was at stake. अब जब ये केस हुआ तो Scarlett Johansson ने बोला कि भैया ऐसा है कि it is a matter of principle that you owe me a certain amount of money and then kindly please pay, and secondly you haven't informed me about non payment और change in the release strategy और व्हाटसोएवर, तो आप प्लीज़ मेरे को पैसे दे दीजिए। और इसके जवाबदारी में Marvel studio combined with Disney ने बोला जी ऐसा हो गया है कि पैंडमिक हो गया है और पैंडमिक की वजह से आपको पता ही है तो कि ये सब रिलीजेस पे घाटा हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, तो हम आपको पैसे दे नहीं सकते हैं। और वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट आई कि भाई इतना बड़ा प्रोडक्शन हाउस है और प्रोडक्शन हाउस के अगेंस्ट जाना तो मतलब इतनी बड़ी बेवकूफ़ी है, लोग तरसते हैं ऐसे प्रोडक्शन हाउस के साथ काम करने के लिए। इससे बड़ा प्रोडक्शन हाउस तो मेरे ख्याल से इंडिया में, इंडिया कह रहा हूँ, कहीं वर्ल्ड वाइड है ही नहीं, उसके साथ आप काम कर रहे हैं, डायरेक्ट पंगा ले रहे हैं, तो आप स्टैंड करोगे नहीं क्योंकि पेंडेमिक हो गया, पेंडेमिक की वजह से आपको ये वाली फीस नहीं मिलने वाली है। अब स्कारलेट का दोस्तों स्टैंड ये है कि ये मेरा राइट है और ये कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है और हमने कोई नया कॉन्ट्रैक्ट आपस में साइन नहीं किया था, अपने हमने कोई टर्म्स एंड कंडीशन चेंज नहीं करें, तो आप ये चीज़ कैसे कर सकते हैं। अब दोस्तों मेरा पर्सनल मानना क्या है इस रिएक्शन के ऊपर, there are certain things which are a matter of principle कि आपने प्रॉमिस किया आप करिए, आपको कोई दिक्कत आ रही है तो इन्फॉर्म करिए, और इन्फॉर्म नहीं कर सकते हैं तो कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन भेजिए और उसके बाद कॉन्सेंट लीजिए। आपने ये सारे काम नहीं करे और उसके बाद आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि प्लीज़ बी जेनरस, आपको बीस मिलियन डॉलर मिल तो गए भाई, मतलब ऐसे मत बोलो कि वो कोई दूसरा जना भिखारी है। मतलब she is getting her fees because she has earned her reputation and she deserves that kind of a fees, right. कोई और तो Scarlett Johansson की तरह black widow नहीं बन पाती ना, यही बन पाती ना, इसलिए आपने उसको पैसे दिए और आप कमाते भी, और अगर आप कमाते भी तो पैसे दो, अगर आपने बोला है कि आप दोगे तो आप दे क्यों नहीं रहे हो? मतलब ये बात मुझे समझ में नहीं आई। I think she is right on her part. Second चीज़ है कि हाँ जी पेंडेमिक आ गया, हम समझ सकते हैं कि आपके पास पैसे नहीं आए होंगे और पैसे नहीं आए हैं तो आप आगे पे नहीं कर पा रहे हो। ऐसा मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूँ क्योंकि आप सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल प्रोडक्शन हाउस हो, तो आपस में बैठ के मांडवाली कर लेते, कोई अक्रॉस the table बैठ के बातचीत कर लेते, और बातचीत करके तो बीच में कोई हल निकल आता कि जी इतनी रेवेन्यू कलेक्शन हुई है, इतना पे कर सकते हैं, इतना नहीं कर सकते हैं। इतना बड़ा तमाशा बनाने की क्या ज़रूरत है? जिस तरीके की आपकी एरोगेंट स्टेटमेंट्स आई हैं अभी तक डिज्नी की, आप बहुत ज़्यादा एरोगेंट साउंड कर रहे हो कि आप इतने बड़े प्रोडक्शन हाउस से पंगा लोगे, we have got the best attorneys at place and we will fight this case and we will defeat you. मतलब समझ में नहीं आया, मतलब ऐसा लग रहा है कि किसी लड़की को दबाने की कोशिश करी जा रही है, एक एक्ट्रेस को दबाने की कोशिश कर रही है, चाहे वो अमीर हो अपनी पर्सनल कैपेसिटी में, हम लोग उससे बहुत ज़्यादा अमीर हो, लेकिन फिर भी आप दबा तो रही हो ना, आप तो बहुत ज़्यादा अमीर हो उनसे, मतलब दबाने की कोशिश तो कर ही रहे हो। मतलब ये बात मुझे समझ में नहीं। आपका क्या व्यू पॉइंट है, शेयर करो। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो केस है, ऐसा लग रहा है on the face of it, I could be wrong, कि वो दबाने की कोशिश करी जा रही है। और ये मतलब आर्म ट्विस्टिंग होती है ना कि भैया जो मेरे मेरी ही चलेगी, ऐसा लग रहा है। जो अभी तक समझ में आया है, जितनी भी खबरें मीडिया में आई हैं, आपके पास कोई और खबर है तो बताओ, और अगर आपको लगता है कि कुछ और हो सकता है तो वो बताओ। कमेंट बॉक्स नीचे ही है, ज़्यादा दूर नहीं है। Bye bye.